हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम कक्षा पाँच सामाजिक ज्ञान की वर्कशीट हल करेंगे, उपविषय वायु परिवहन। तो चलिए वर्कशीट हल करते हैं। प्रश्न एक, सही शब्दों का चयन करें और रिक्त स्थान भरें। बच्चों, आप देख सकते हैं यहाँ बादल में कुछ शब्द दिए गए हैं। इन शब्दों को आपको सही जगह खाली स्थान में भरना है और वाक्यों को पूरा करना है। क, चिड़िया की तरह पंख फैलाए एक बड़ी मशीन को डैश कहते हैं, तो यहाँ लिखेंगे विमान। ख, डैश ने पहली बार सन 1903 में विमान को सफलतापूर्वक उड़ाया था, तो यहाँ लिखेंगे राइट बंधुओं। राइट बंधुओं ने पहली बार सन 1903 में विमान को सफलतापूर्वक उड़ाया था। ग, दुनिया का सबसे तेज गति से उड़ने वाला यात्री विमान डैश है, जिसकी उड़ान को 2003 में बंद कर दिया गया था, तो यहाँ लिखेंगे कॉनकॉर्ड। घ, डैश ऐसा विमान है जिसके ऊपर घूमने वाले पंख लगे होते हैं, तो यहाँ लिखेंगे हेलीकॉप्टर। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न दो, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। अब यहाँ पर कुछ प्रश्न दिए गए हैं, आपको इनके उत्तर लिखने हैं। का प्रश्न, विमान किसे कहते हैं? तो इसका उत्तर लिखेंगे, चिड़िया की तरह पंख फैलाए एक बड़ी मशीन को विमान कहते हैं। ख प्रश्न, कॉनकॉर्ड की उड़ान को बंद क्यों करना पड़ा? तो इसका उत्तर लिखेंगे, लगातार दुर्घटना होने के कारण वर्ष 2003 में कॉनकॉर्ड की उड़ान बंद कर दी गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न तीन, चित्र में दिए गए गद्यांश को पढ़कर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। अब यहाँ पर एक गद्यांश दिया गया है जिसे आप ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे। पढ़ने के बाद नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखेंगे। तो चलिए गद्यांश पढ़ते हैं। हेलीकॉप्टर को हवा में ऊंचा उठाने के लिए ये बड़ी तेज़ी से घूमते हैं। लगभग 110 वर्ष पुरानी बात है। अमेरिका के दो भाई ऑरविल और विल्बर राइट ने पहली बार सन 1903 में विमान को सफलतापूर्वक उड़ाया। उनका दो पंखों वाला विमान लगभग 36 मीटर की दूरी तक उड़ा। राइट भाइयों की इस छोटी उड़ान से विमान क्षेत्र में तेजी से गति आई। 10 वर्ष के अंदर सैकड़ों विमान यूरोप में उड़ानें भरने लगे। वर्ष 1927 में अमेरिका के चार्ल्स लिंडबर्ग ने 33 घंटे की एकल एवं अत्यंत कठिन उड़ान से अटलांटिक महासागर को पार किया। आजकल विशाल विमान लोगों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक दुनिया के हर कोने तक जाते हैं। कॉनकॉर्ड दुनिया का सबसे तेज गति से चलने वाला यात्री विमान है। इसकी गति 2333 किलोमीटर प्रति घंटा है। इसे फ्रांस और ब्रिटेन ने मिलकर बनाया।
चलिए अब गद्यांश पढ़ने के बाद दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखते हैं। क प्रश्न, चार्ल्स लिंडबर्ग ने 33 घंटे की उड़ान में किस महासागर को पार किया था? तो इसका उत्तर लिखेंगे, चार्ल्स लिंडबर्ग ने 33 घंटे की उड़ान में अटलांटिक महासागर को पार किया था। ख प्रश्न, राइट बंधुओं ने अपनी पहली उड़ान किस वर्ष में भरी थी? तो इसका उत्तर लिखेंगे 1903। चलिए आगे बढ़ते हैं। जीवन कौशल, खेलों का महत्व। खेल हमें दिन भर सक्रिय व प्रेरित रखते हैं। हमें अपने परिवार और दोस्तों के साथ खेल खेल में सीखने में बहुत आनंद आता है। ऐसे कुछ खेलों के नाम लिखिए जिन्हें आप अपने परिवार और दोस्तों के साथ खेलते हैं। तो बच्चों, यहाँ पर आपको कुछ ऐसे खेलों के नाम लिखने हैं जो आप अपने परिवार और दोस्तों के साथ खेलते हैं। आपकी सुविधा के लिए मैं यहाँ कुछ खेलों के नाम लिख रहा हूँ जो मैं अपने परिवार और दोस्तों के साथ खेलता हूँ। क्रिकेट, फुटबॉल, बैडमिंटन, शतरंज, लूडो, कैरम, सांप सीढ़ी, अंताक्षरी आदि। चलिए आगे बढ़ते हैं। संस्कारशाला, छोटी छोटी पर बड़ी बातें। सभी छात्र सीख सकते हैं और सफल हो सकते हैं, लेकिन एक ही तरह से नहीं और एक ही दिन में नहीं। तो बच्चों, यहाँ पर कहा गया है कि आप सभी छात्र सीख सकते हैं और सफल हो सकते हैं, लेकिन एक ही तरह से नहीं और ना ही एक दिन में। तो आपको नियमित रूप से मेहनत करनी है ताकि आप सफल हो सकें और अच्छे से सीख सकें। खाना पीना, सुबह उठते ही सबसे पहले अपनी पसंद का कोई भी एक फल खाएं। गतिविधि, आज आपने जो भी फल खाया है उसका कार्टून बनाएं। खेल, घर के अंदर खेले जाने वाला कोई भी खेल अपने भाई बहन या माता पिता के साथ खेलें। चलिए आगे बढ़ते हैं। दैनिक दिनचर्या, निम्नलिखित आदतों को अपनी दिनचर्या में शामिल करें। अपने माता-पिता का अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। अपने दांतों को दिन में दो बार ब्रश करें। प्रतिदिन स्नान करें। खूब पानी पिएं और संतुलित आहार लें। अपने चेहरे को छूने से बचें और अपने हाथों को बार-बार धोएं। अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। तो बच्चों, यहाँ पर कुछ अच्छी आदतें बताई गई हैं जिन्हें आपको अपनी दैनिक दिनचर्या में अवश्य शामिल करना चाहिए। तो बच्चों, ये वर्कशीट यहाँ कंप्लीट होती है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अन्य विषयों पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए हमारा channel knowledge kingdom. Thank you.